Hello friends, welcome to the spice clinic. तो आज हम जो केक बनाने जा रहे हैं उसके लिए आपको ना तो कोई milkmaid चाहिए, ना एग्स की ज़रूरत है, ना किसी oven की ज़रूरत है, इवन oven या कढ़ाई में रखने वाले किसी कंटेनर की भी ज़रूरत नहीं है। तो इसको आप डायरेक्ट pan में बना सकते हो और ये Supersoft super tasty बनता है। देखिए मैं आपको एक पीस भी कट करके दिखाती हूँ कि ये कितना स्पंजी बना है और इसमें बिल्कुल कोई मेहनत की ज़रूरत नहीं, घर पे रखे सामान से ही बना सकते हो। तो अगर आपको ये ऐसी रेसिपीज़ और देखनी है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें, ये बिल्कुल फ्री है। तो चलिए देखते हैं इसको कैसे बनाना है। सबसे पहले एक बाउल ले लिया है, उसमें मैंने डाल दिया है आधा कप दही। ध्यान रखें कि आपका जो कर्ड है वो बिल्कुल रूम टेम्परेचर पे होना चाहिए, फ्रिज वाला नहीं होना चाहिए। इसके बाद हमने ले लिया है one third cup cooking oil, उसमें से भी मैंने ये इतना सा बचा दिया था। और ये हमने रेगुलर शुगर ली है एक कप। जनरली जब हम केक बनाते हैं ना तो हम यूज़ करते हैं उसमें पाउडर शुगर, पर ये मैंने इजी मेथड यूज़ करा है तो इसमें जो आप घर पे एज it is sugar को यूज़ कर सकते हो। और ऐसा विस्क तो हर किसी के पास होता ही है, किसी इलेक्ट्रिकल विस्क की ज़रूरत नहीं है। इससे हमने इसको तीन से चार मिनट तक अच्छे से बीट कर लेना है, जब तक कि आपकी शुगर इसमें डिज़ोल्व ना हो जाए। इस तरह से इसको बीट करते जाएं। देखिए हमारी शुगर डिज़ोल्व होनी शुरू हो गई है। तो फ्रेंड्स ये एक ऐसा केक है जिसे कि आप घर पे आपके जो भी सामान पड़ा हो उसी से बना सकते हैं, आपको कुछ भी बाहर से लाने की ज़रूरत नहीं है। इसमें एक ऐसा सिर्फ मैदा है जो आपको हो सकता है घर पे ना हो, पर उसकी जगह भी आप यहाँ पे आटा यूज़ कर सकते हो। यहाँ पे मैंने दो कप मैदा ले लिया है, उसको हमने जो हमारा ये वेट इंग्रेडिएंट्स है इसके अंदर छान लेना है। इस तरह से इसको छन्नी में छान लें। अगर आपके पास ये वाली छन्नी ना भी हो तो जिससे आप आटा छानते हो ना छन्नी, उसी को यूज़ कर सकते हो। इस तरह से इसको छान लेना है। इन सब चीज़ों को छानना बहुत ज़रूरी है क्योंकि इससे इसके अंदर ना एयर आ जाती है, उससे आपका जो केक है बहुत ही सॉफ्ट और फ्लफ़ी बनेगा। ये मैंने दो चम्मच कोको पाउडर ले लिया है। अगर आपके पास ये ना हो तो आप इसको स्किप भी कर सकते हो, तो आपका चॉकलेट केक के बजाय नॉर्मल केक, वनीला केक बन जाएगा। इस तरह से मैंने इसमें दो टेबल स्पून डाले हैं कोको पाउडर। इसके साथ ही हमने इसके अंदर डाल देना है दो टीस्पून बेकिंग पाउडर।
दो टेबलस्पून हमने कोको पाउडर डाला था, दो टीस्पून हमने डाले हैं बेकिंग पाउडर के। अब इसके अंदर हम डालेंगे पिंच ऑफ सॉल्ट। नमक तो हर एक के घर में होता ही है, तो बिल्कुल ज़रा सा चुटकी भर नमक डालना है। किसी भी आप केक में या मीठी चीज़ में अगर आप इतना सा नमक डाल देते हो ना, तो उसका टेस्ट बहुत बढ़ जाता है। इस तरह से सारे इंग्रेडिएंट्स हमने छान लिए हैं। अब हमें इसको मिक्स कर लेना है। इसको आप ना बिल्कुल हल्के हाथ से मिक्स करना। इस तरह से सारा हमारा मिक्सचर जो हमारा दही और उसका घी का मिक्सचर था उसके अंदर मिल जाना चाहिए। देखिए ये अब ना आपको मिक्सचर काफ़ी ज़्यादा गाढ़ा लग रहा होगा, तो हम इसके लिए यूज़ करेंगे दूध। यहाँ पे मैंने एक कप दूध लिया है। दूध को थोड़ा-थोड़ा डालते जाएं। ध्यान रखें दूध भी ना आपका नॉर्मल टेम्परेचर पे होना चाहिए, इतना होना चाहिए कि आपकी उंगली उसके अंदर जा सके। ना तो फ्रिज का दूध लेना है और ना ही बहुत ज़्यादा गर्म दूध लेना है। रूम टेम्परेचर का दूध लें और इस तरह से थोड़ा-थोड़ा करते हुए हमने इसका एक ऐसा बैटर बनाना है कि वो ना तो ज़्यादा पतला हो और ना ही ज़्यादा गाढ़ा। इस तरह से इसको थोड़ा सा विस्क से कर लें तो इसकी कंसिस्टेंसी बिल्कुल सही हो जाएगी। देखिए हमारा मिक्सचर बनकर तैयार हो गया है। अब मैं आपको इसकी कंसिस्टेंसी भी दिखा देती हूँ। देखिए इससे आपको पता नहीं चल रहा होगा, मैं आपको एक चम्मच से दिखाती हूँ कि इसकी किस तरह की कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। देखिए इस तरह से हमारा बैटर ना फ्लोई होना चाहिए। इसको रिबन लाइक कंसिस्टेंसी बोलते हैं कि ये जब हम ऊपर से ड्रॉप करें तो ये रिबन की तरह नीचे गिरे। इस तरह की कंसिस्टेंसी हमें चाहिए। हमारा इतना दूध एक कप में से बच गया है। आप अपने हिसाब से इसकी कंसिस्टेंसी रखें। अब हमने ले लिया है एक टीस्पून बेकिंग सोडा। पहले हमने डाला था बेकिंग पाउडर, अब हमने डालना है बेकिंग सोडा। उसके ऊपर हमने डाल दिया है एक ही टीस्पून विनेगर। देखिए इसका रिएक्शन देखिए, ये जो इसका रिएक्शन है ना, इसकी वजह से आपके जो केक में बहुत ही बढ़िया जाली पड़ेगी और बहुत ही फूल कर बहुत बढ़िया फूल जाएगा वो। इस तरह से इसको हल्के हाथ से सिर्फ मिक्स करना है, बहुत ज़्यादा हमने इसके बाद इसको फेंटना नहीं है, नहीं तो आपका केक नीचे बैठ जाएगा।
इसके बाद हमने एक pan ले लिया है, देखिए उसके अंदर मैंने एक बटर पेपर लगा दिया था, ये थोड़ी हाइट का होना चाहिए। और मैंने ना साइड्स पे भी थोड़ा सा कुकिंग ऑयल से इसको ब्रश कर दिया है। अब हमने अपने बैटर को डायरेक्टली pan में ट्रांसफ़र कर देना है। इस तरह से हम जो केक बनाते हैं ना, उसमें ना तो हमने कढ़ाई गरम करी है कि उसके अंदर हम इसको रखेंगे, ना तो हमें नमक की ज़रूरत है, ना ही ओटीजी की ज़रूरत है। आपके पास घर में जो भी pan हो उसके अंदर आप इसको बना सकते हैं। दूसरी तरफ मैंने एक तवा गरम कर लिया है। नॉर्मल हमारा लोहे का तवा है जो हम रूटीन में रोटी बनाने में यूज़ करते हैं। हमने मीडियम आंच पे इसको पहले 10 मिनट के लिए गरम कर लिया था, जिस तरह की हम ओटीजी को प्री हीट करते हैं। उसके ऊपर हमने अपने pan को रख देना है ढककर। इस टाइम हमारी आंच बिल्कुल लो पे होनी चाहिए और हमें इसको 45 मिनट से एक घंटा लगेगा। मेरे केक को पकते हुए 40 मिनट हो गए हैं। देखिए सेंटर में से ना अभी थोड़ा सा गीला है, तो हमने इसको दोबारा से ढक देना है। केक को कभी भी ना 30 मिनट से पहले आपने बिल्कुल खोल कर नहीं देखना, नहीं तो वो आपका केक बैठ जाएगा। देखिए इसको ऑलमोस्ट एक घंटा हो गया है, तो हम टूथपिक डालकर देख लेते हैं। सेंटर में से हमेशा देखें क्योंकि सेंटर में से सबसे बाद में पकता है। देखिए मेरी टूथपिक बिल्कुल क्लीन आई है, इसका मतलब हमारा केक पक गया है। अब हमने गैस को ऑफ़ कर देना है और उसको ठंडा होने देना है। इसको कभी भी गरम-गरम डीमोल्ड करने की कोशिश ना करें। देखिए हमारा केक बिल्कुल ठंडा हो गया है, लगभग आधा घंटा हो गया है इसको पके हुए। हम इसको डीमोल्ड कर लेते हैं। देखिए ये कितनी आसानी से बाहर आ गया है और नीचे कोई आपका कुछ जले का निशान नहीं है, कुछ भी नहीं है। तो हम इसका बटर पेपर निकाल लेते हैं, देखते हैं कि ये नीचे से कैसा है। ये बहुत इजीली निकल जाएगा आपका बटर पेपर। देखिए ये कितना बढ़िया बनकर तैयार हुआ है, सुपर स्पंजी है, सुपर टेस्टी है। इसको आप एक बार ना ज़रूर बना कर देखना और मेरे साथ ज़रूर शेयर करना कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना, आप लोग ना चैनल सब्सक्राइब नहीं करते हो, तो अगर आप ऐसी और रेसिपीज़ देखना चाहते हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए हैप्पी कुकिंग।